गाइज काफ़ी सारे बंदों ना Soft Starter ले लिया है और अभी बात आती है इसकी Wiring की। तो भाई जिनको पता है, जो टेक्नीशियन है, उनको तो पता ही है इसकी जो Wiring है वो किस तरीके से करनी है। और अभी मेरे हाथ में आप जो Soft Starter देख रहे हो, इसके अंदर विषय के कैपेसिटर यहाँ पे लगे हुए हैं। तो ये कई बंदों ने खुद बोल के विषय के कैपेसिटर इसमें लगवाए हैं। तो इसका रेट थोड़ा सा ज़्यादा है नॉर्मल वाले से। तो नॉर्मल तो वो भी नहीं है, उसके अंदर सामा के लगे हैं ओरिजिनल। तो रेट में इतना कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, बाकी ये देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। ठीक है, तो अभी बात कर लेते हैं इसकी Wiring की कि इसकी जो Wiring है वो किस तरीके से करनी है। जिन लोगों को नहीं पता तो वो ये वीडियो देख लेना कि इसकी जो Wiring है वो किस तरीके से होती है। तो देखो, वैसे तो साफ साफ इसके अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है एसी इन और एसी आउट। ठीक है, तो यहाँ पे और भी कनेक्टर दिए हुए हैं, यहाँ पे दो यहाँ पे दिए हुए हैं और एक यहाँ पे दिए हुआ है। तो इनका क्या काम है वो भी इस वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा। और एक कनेक्टर यहाँ पे और एक यहाँ पे बीच में यहाँ पे भी लग सकता है। ठीक है, तो इनका क्या काम किस तरीके से आप यूज़ में ले सकते हो इनको, तो वो मैंने पिछली वीडियो में भी बता दिया था, बाकी इस वीडियो में भी आप लोगों को बता दूंगा कि किस तरीके से ये यूज़ कर सकते हो आप। तो चलिए इसकी Wiring एक बार समझते हैं कि किस तरीके से इसकी Wiring करनी है। तो गाइज देखो, यहाँ पे मैंने जो Amplifier के अंदर जो Soft Starter लगा रखा है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगा रखा है। तो यहाँ पे सबसे पहली जो चीज़ है वो है ट्रांसफार्मर की वायर। तो जो ट्रांसफार्मर की वायर होती है, जो मेन लाइट की वायर होती है, दो सौ दो सौ तीस वोल्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इस तरीके की जो मेन होती है उसको हमें यहाँ पे कनेक्ट कर देना है आउट पे, एसी आउट पे। तो ये जो टर्मिनल हैं, तीनों टर्मिनल बीच वाले, ये कॉमन है। ठीक है, तो ये एसी इन करोगे तो उसमें भी एक कॉमन रहेगा तीनों में से। ठीक है, और एसी आउट लेते टाइम भी इनमें से ये एक कॉमन रहेगा। ठीक है, और एक ये वाला जो पॉइंट है ये अलग है, यहाँ से आपको आउट लेनी है। ठीक है, यानी कि एक मेन है और एक आपका न्यूट्रल जो बोलते हैं वो होता है। ठीक है, तो यहाँ से इस तरीके से जो ट्रांसफार्मर की वायर है वो हमें यहाँ पे कनेक्ट कर देनी है। और यहाँ पे करनी है हमें एसी इन। जो ये दो वायर हैं ये एक ही बात है, या यहाँ पे लगा दो चाहे यहाँ पे लगा दो, ठीक है, एक ही बात है। एक वायर यहाँ पे कनेक्ट कर लेनी है और एक वायर यहाँ पे कनेक्ट कर देनी है, जो कि अपनी मेन लाइट की होती है। तो ये अपना काम करेगा। और उसके बाद यहाँ पे जैसे ही आप ऑन करोगे स्विच को, ये जो लाइट है ये यहाँ पे ग्लो करेगी। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ इन टर्मिनल्स की, तो ये जो टर्मिनल्स हैं इनको आप यूज कर सकते हो। मान लो आपको किसी और ट्रांसफार्मर को ऐड करना है इसके अंदर, ठीक है, तो वो ट्रांसफार्मर भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। जैसे मान लो छोटा ट्रांसफार्मर है या बड़ा ट्रांसफार्मर है, वो आप इस पर ऐड कर सकते हो। या फिर किसी और चीज़ के कनेक्शन आप लोगों को इस पर करने हैं तो वो आप इन पे, मतलब ये मेन लाइट के ही कनेक्टर यहाँ पे दिए गए हैं एक तरीके से। ठीक है, <clears throat> तो इस तरीके से आप इसकी Wiring कर सकते हो। और एक चीज़ ये है कि यहाँ पे क्या होता है, जो मेन लाइट अपनी आती है, ठीक है, वो मेन लाइट हमें देनी है पहले स्विच में, यानी कि जो स्विच होता है ऑन ऑफ का स्विच होता है जो Amplifier के अंदर लगना लगता है, उसके अंदर देनी है। और ये जो ट्रांसफार्मर की वायर है ये आपको इन्हीं पे लगानी है, ना कि स्विच पे लगानी है, ठीक है, ताकि पहले आपका जो ये Soft Starter है स्विच के द्वारा ये ऑन होएगा, उसके बाद इसके अंदर से पावर जाएगी जो, ठीक है, स्लो होके जो जाएगी वो फिर जाएगी अपने ट्रांसफार्मर में। ये नहीं है कि भाई ये जो वायर है ये आप स्विच के अंदर डाल दो और इसके जो कनेक्शन है वो अलग से कर दो, तो ऐसा नहीं करना है। ये जो वायर है ये आपको इसी के साथ अटैच करनी है Soft Starter के अंदर, ठीक है गाइज। तो ये इस तरीके से इसकी Wiring थी और ये जो Amplifier है आज अपना कंप्लीट हो जाएगा और आज शाम को ही इसकी वीडियो आ जाएगी। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।